तो पिछले कुछ दिनों से महामारी बना कोरोना वायरस अपने केंद्र को लगातार शिफ्ट कर रहा है। चीन के वुहान से यूरोप में इटली और स्पेन होते हुए अब ये अमेरिका को अपना नया केंद्र बना रहा है। कोरोना का खौफ ऐसा है कि भारत समेत कई देशों की सरकारों ने लोगों से घरों में बंद रहने के लिए कह दिया है और वायरस को फैलने से रोकने के लिए तमाम तरीके की पाबंदियाँ भी लगा दी हैं। लेकिन यूरोप में एक देश ऐसा भी है जहाँ अधिकारी इस वायरस के बढ़ते कदमों को रोकने के बजाय इससे पूरी तरीके से निश्चिंत हैं। कोरोना महामारी से निपटने के लिए बेलारूस अपने निकट पड़ोसी यूरोपीय देश यूक्रेन और रूस की तरह कड़े कदम नहीं उठा रहा। ऐसा भी नहीं है कि यहाँ कोरोना का कहर पहुंचा ना हो। लगभग पूरे विश्व को चपेट में ले चुके कोरोना के डर से बेलारूस का ही पड़ोसी यूक्रेन जल्द ही आपातकाल का ऐलान कर सकता है, जबकि दूसरी ओर रूस ने भी अपने सभी स्कूलों को बंद कर दिया है। सार्वजनिक कार्यक्रमों पर उसने पाबंदी लगा दी है और देश में आने वाली सभी उड़ानों को भी रद्द कर दिया है। लेकिन बेलारूस में काम आम दिनों की तरह ही चल रहा है। देश की सीमाएँ पहले की ही तरह खुली हैं, लोग कामकाज पर जा रहे हैं। दोस्तों, बेलारूस के राष्ट्रपति का इसे लेकर जो बयान आया है वो भी काफी हैरान करने वाला है। बेलारूस के राष्ट्रपति हैं, उनका नाम है अलेक्जेंडर लुकाशेंको, जो कहते हैं कि फिलहाल देश में कोरोना को पैर पसारने से रोकने के लिए एहतियातन कदम उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बेलारूस की ही राजधानी है जिसका नाम है मिन्स्क। मिन्स्क में चीन के राजदूत से मुलाकात के बाद उन्होंने कहा था कि घटनाएँ तो होती रहती हैं, ज़रूरी है कि उन्हें लेकर लोगों में दहशत ना फैले। दोस्तों, बता दें कि बेलारूस ने अब तक ना तो अपने सिनेमाघरों और थिएटरों को बंद किया है और ना ही यहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम करने पर भी किसी भी तरह की कोई पाबंदी लगाई गई है। बेलारूस दुनिया के उन चंद देशों में से एक है जिसने यहाँ होने वाली फुटबॉल चैंपियनशिप तक को कैंसिल नहीं किया है। यहाँ हो रहे फुटबॉल मैच सामान्य दिन की तरह ही कराए जा रहे हैं, जिसके बाद दुनिया भर के जानकार अब ये आशंका जता रहे हैं कि क्या बेलारूस मौत से एक खतरनाक खेल खेल रहा है, वो भी तब जब अमेरिका, चीन, इटली, स्पेन जैसे तमाम देश कोरोना के सामने घुटने टेक चुके हैं और भारत भी इससे लगातार मुकाबला करने की नई-नई रणनीतियां बना रहा है। लेकिन उधर बेलारूस के राष्ट्रपति लुकाशेंको ने हाल ही में ये भी कहा था कि कोरोना वायरस को एक tractor रोकेगा, जो काफी अजीब था। जिसके बाद उनका ये बयान बेलारूस की सोशल मीडिया पर काफी सुर्खियों में रहा और इस पर जमकर चर्चा भी की गई। कईयों ने इस बयान का मजाक भी बनाया। हालाँकि राष्ट्रपति का बयान खेतों में मेहनत करने को लेकर था। उन्होंने ये भी कहा कि वो खुद शराब नहीं पीते, लेकिन कोरोना को रोकने के लिए अगर पीना पड़े तो वो एक घूंट वोडका भी लगा सकते हैं। हालाँकि दोस्तों, बेलारूस के आम नागरिक पूरी दुनिया में फैले कोरोना के कहर की खबरों से वाकिफ हैं और वो इस वायरस के बढ़ते कदमों को लेकर लगातार चिंता में हैं। हालाँकि इन्हीं की चिंता को देखते हुए कुछ एक कदम मजबूरन उठाए गए हैं, जैसे कि छात्रों की परेशानी कम करने के लिए कॉलेज और यूनिवर्सिटीज ने अपनी क्लासेस की टाइमिंग को कुछ घंटे पहले कर दिया है, ताकि छात्र सार्वजनिक परिवहन में होने वाली भीड़-भाड़ से बच सकें। लेकिन दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि बेलारूस के राष्ट्रपति लुकाशेंको पूरी तरीके से इस खतरे से अनजान हो। उन्होंने ये भी कहा है कि कोरोना वायरस से चिंता करने की जरूरत इसलिए भी नहीं है क्योंकि विदेशों से जो भी लोग बेलारूस पहुंच रहे हैं उन सभी लोगों का कोरोना वायरस से टेस्ट कराया जा रहा है। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि एक दिन में दो या तीन लोगों के टेस्ट नतीजे पॉजिटिव भी आ रहे हैं। ऐसे मामलों में उन्हें क्वारंटीन में भेजा जा रहा है और फिर उन्हें डेढ़ सप्ताह या दो सप्ताह बाद छोड़ा जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि आगे लुकाशेंको कहते हैं कि चिंता करना और मानसिक तनाव लेना बेहद खतरनाक है, शायद ये वायरस से भी ज्यादा घातक है। उन्होंने देश की खुफिया एजेंसी बेलारूसी केजीबी को आम लोगों के बीच अफवाह फैलाने और दहशत फैलाने वालों को पकड़ने तक का आदेश दे दिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि अब तक देश में कोरोना वायरस के कुल छियासी मामले सामने आए हैं और यहाँ इस वजह से दो मौतें भी हो चुकी हैं। हालांकि बेलारूस खुद आधिकारिक तौर पर इस बात की पुष्टि नहीं करता है कि मौतों की वजह कोरोना वायरस था, लेकिन माना यही जा रहा है कि ये दोनों मौतें कोरोना वायरस की वजह से ही हुई हैं। ऐसे में आगे होने वाली फुटबॉल चैंपियनशिप लीग भी बेहद खतरनाक साबित हो सकती है क्योंकि कोरोना वायरस एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है। वैसे दोस्तों, आपको बता दें कि बेलारूस कई मामलों में यूरोप के दूसरे देशों से अलग है। ये यूरोप का आखिरी ऐसा देश है जहां अब भी मौत की सजा का प्रावधान है। हालांकि जहां तक कोरोना की बात है, देश की विपक्षी भी इस मामले में राष्ट्रपति की बात से इत्तेफाक रख रहे हैं। विपक्षी activist Andre Kim Facebook post के जरिए कहते हैं कि लुकाशेंको बिल्कुल सही हैं, क्योंकि अगर वो पूरे देश के लोगों पर बाहर निकलने से जुड़े प्रतिबंध लगाते हैं तो बेलारूस की अर्थव्यवस्था चरमरा जाएगी। यहाँ चीजें अलग हैं और बेलारूस फिलहाल दुनिया का ऐसा एकमात्र देश है जहां सरकार लोगों का भला सोचकर काम करती है, न कि जन कल्याणकारी योजनाओं को बनाकर उन पर पूरी तरीके से निर्भर हो जाती है। उनका कहना है कि मैं मानता हूं कि ये कहने पर मुझे कड़ी आलोचना झेलनी पड़ सकती है, लेकिन जब हर तरफ पागलपन हो तो आप चुप भी नहीं रह सकते। वो कहते हैं कि पागलपन से मेरा मतलब कोरोना वायरस को लेकर दुनिया भर में जिस तरीके से कदम उठाए जा रहे हैं उनसे हैं। वो कहते हैं कि कुछ ना करके भी वो बेलारूस को दहशत से दूर रख रहे हैं।